Hello friends, the bridge channel पे मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं जो हमारा नेटवर्क एनालिसिस का जो चैप्टर शुरू कर रखे हम, उसका सेकंड वीडियो हम अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं। हम लोग ने वहाँ ग्यारह क्वेश्चन कर लिए थे, अभी हम बारहवां क्वेश्चन करते हैं। देखिए, इसमें थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, एक्सप्लेनेशन ज़्यादा रहेगा इसमें, और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो थोड़े टॉप क्वेश्चन रहेंगे। टॉप तो नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़े सा समझोगे आप तो आसानी रहेगी, है ना। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास देखिए क्या बोला है, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करके नीचे दिए गए सर्किट में वी जीरो का मान निकालना है। ठीक है, वी जीरो का सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करके निकालना हमें। तो इसका मैं दिखाता आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इसका सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का यूज़ करेंगे तो सी वाला आंसर राइट होगा। ठीक है, देखते अब हम हमारा किस प्रकार से आ रहा है। तो ये देख लीजिए, सोर्स पहले हम सबसे पहले इसमें क्या करें, सोर्स को ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। ये हमारे पास करंट सोर्स है, उसको वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं हम, करंट सोर्स के पैरेलल में रेजिस्टेंस रहता है, तो इसको हम इसका और इसका गुना कर लेंगे तो बारह आ जाएगा। ये वोल्टेज बारह रहेगा इसमें, ठीक है, और सीरीज में रेजिस्टेंस जुड़ जाएगा। ये कितना चार ओम का है, उसके बाद रेजिस्टेंस और ये दो ओम का है, ये जुड़ जाएगा, फिर ये आ जाएगा हमारे पास। ठीक है, इस प्रकार से अगली सर्किट बन जाएगी हमारे। देखिए ये हमारी नेक्स्ट सर्किट बन जाएगी। ये वाला बारह वोल्ट आ गया और ये दोनों सीरीज में जुड़ जाएगा। ठीक है, अब हम इस पे क्या लगा, एक नोट लगा मान लेते हैं, ये एक हमारे पास नोड है, है ना, ये मान लेते हैं हम, और यहाँ से हम हल कर लेंगे। ठीक, किस प्रकार से ये देखो, ये हमारे पास है। तो सबसे पहले हम इसको करेंगे, यहाँ से करंट क्या माना हमने, एक करंट इधर से ये आ रही है आई, है ना, एक इधर से ये जा रही है आई वन, इसको टू मान लेते हैं। ठीक है, और एक ये हमारे पास है इधर से ये आई थ्री मान लेते हैं। ठीक है, इन तीनों को जोड़ देंगे, आने वाली करंट और जाने वाले करंट का योग तथा के के सी एल का उपयोग करेंगे। ओके, के सी एल को लगाया हमने, तो ये हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है, किस प्रकार से बने थोड़ा सा मैं आपको बता देखें, यहाँ से हमारे करंट जा रहे तो वी जीरो ये हमने माना, यहाँ से इधर आ रही तो ये प्लस से हो रहा है इंटर, तो इसे हम प्लस में लिख लेंगे। ठीक है, माइनस ये अंदर आ रही तो प्लस से लिख लेंगे, बारह बटे दोनों का ये रजिस्टेंस जोड़ देंगे तो छः आ जाएगा। ठीक है, अब हम यहाँ से वी ए बटे टेन ये वाला एट है ये, है ना, और ये इधर से इधर जाएगी, इसकी डायरेक्शन क्या है, इधर जाएगी ये, ठीक है। तो ये हमारे पास वी जीरो माइनस ये प्लस से अंदर हो तो माइनस का आ जाएगा, ठीक है, ये माइनस का आ गया। उसके बाद हमारे पास क्या रहेगा, बटे में कितना, तीन ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब इस इक्वेशन को हल कर लेंगे हम, इसको हल करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वी बराबर ये वोल्टेज आ जाएगा, ठीक है। ओनली इक्वेशन बनाओ आप, इक्वेशन बनाने के बाद तो कोई भी सॉल्यूशन कर सकता है। इसका एलसीएम ले लिया अपन ने, है ना, तो ये हमारे पास चौबीस आया, ये कितने बार में गया, चौबीस चार बार में जाएगा, तो चार का ऊपर इसमें भी गुना कर लिए, इसमें भी चार का गुना करके ये आ गया, ठीक है। अब ये कितना, आठ से तीन बार में, तो ये वी जीरो में तीन का गुना कर दिया अपन ने, ठीक है। इसमें भी तीन है तो ये कितने, आठ बार में, आठ बार में जाएगा, तो ये इसमें गुना कर दिया आठ का, तो ये आठ वी जीरो आ गया और ये बारह में आठ बार तो छियानवे आ गया, ठीक। अब जितना भी उनको हम प्लस कर सकते हैं, देखिए वी जीरो वाला ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, ठीक। तो ये कितने हो गए, आठ और तीन बारह और चार, सॉरी आठ और तीन ग्यारह और चार पंद्रह हो गया, तो पंद्रह वी जीरो आ गया, ठीक। अब हमारे पास ये माइनस का है और ये प्लस का है, इधर ले जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, छियानवे प्लस का, और ये प्लस का है तो ये माइनस का हो गया, ठीक है। ये हमारे पास आ जाएगा, इनको दोनों को माइनस कर कर लेंगे हम, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अड़तालीस आ जाएगा, ठीक, बटे में पंद्रह, तो इससे हम भाग दे देंगे तो वी जीरो का मान आ जाएगा। यदि हमें करंट का मान पूछता तो करंट भी हम निकाल लेते हैं, वी जीरो तो हमारा आ गया था, ठीक है। तो ये इस प्रकार हम इसको हल कर सकते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए क्या पूछा इसमें, निम्नलिखित परिपथ सर्किट में क्रमशः वी जीरो का मान और आई जीरो का मान। आई जीरो का है ये वाला मान है ना, आई जीरो ये हो गया, ठीक है, कौन सा ये वाला मान, और हमें वी जीरो का मान हम यहाँ मान लेंगे, ठीक, वी जीरो मान लेंगे, तो इसका मान निकालना है। तो हमारे पास इसका राइट आंसर होगा बी वाला हो जाएगा, ठीक है। ये किस प्रकार से हो रहा देखिए आप, इसका हम देख लेते हैं सॉल्यूशन इसका, ये है हमारे पास, ठीक है। ये टोटली हमें दिया है, इसको हमने कैसा, जैसे जैसे कि आप सर्किट को भी देखते रहिए, साथ में बुक को रखें, तो मैं आपको इसमें समझाऊंगा तो आसानी हो जाएगी आपको। नौ एम्पियर करंट क्या हो रहा हमारा इंटर कर रहा है, ठीक है, और आई जीरो क्या हमारा आउटर में है, तो इधर की साइड हमने रख लिया आउटर साइड, ये आउट साइड में रखेंगे, है ना, आउटपुट में ये इनपुट वाला हो गया, ठीक है, इस प्रकार से रह गए। तो हमारे पास ये इक्वेशन बन के आ जाएगी। ठीक है, इस इक्वेशन को हम हल करेंगे तो वी जीरो का मान निकल आएगा। ये हमारे पास वी जीरो का मान आ गया। ठीक है, ये वी जीरो आ गया हमारा, और आई जीरो का मान निकालने के लिए हमारे पास क्या होगा, वी जीरो बटे दो हो जाएगा। ठीक है, दो में निकालना है हमें, तो ये हम बारह बटे दो रख ले तो बारह से दो, बारह में दो का भाग देंगे तो छः बार में तो छः एम्पियर आ जाएगी और बारह वोल्ट आ जाएगी। ठीक है, ये ऑप्शन हमारा बी वाला है। ओके, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए अब हमारे पास क्या अगला क्वेश्चन, नीचे दिए गए परिपथ सर्किट में वी जीरो का मान ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, वी जीरो का मान हमें फाइंड आउट करना है। ओके, तो ये हमारे पास एक सर्किट दी है, ये इससे हमें निकालना है। ठीक है, इसमें राइट आंसर हमारा है सी वाला राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अब ये देखते हैं हम किस प्रकार से, देखिए इसमें के केवीएल लगाना है, ये डायरेक्ट आ जाएगा। इस प्रकार से केवीएल लगा लेंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए इसमें मैं आपको बताता हूँ, ये हमारे पास है। ठीक है, हमने केवीएल लगाया, देखिए बारह ये है, बारह किस प्रकार से, देखो एक बार मैं आपको इसमें बताता हूँ। ये है देखो, यहाँ से हम केवीएल लिए, ठीक है, ये माइनस से एंटर कर रहा है ये, तो प्लस का आ जाएगा बारह। ठीक है, माइनस माइनस क्या आ रहा है ये फोर आई आ जाएगा। ठीक, अब हम आगे बढ़ेंगे तो इसमें क्या आ रहा है हमारे पास, ये माइनस का प्लस से है तो माइनस का आ जाएगा ये हमारे पास। ठीक है, माइनस का आ गया, और आगे बढ़ेंगे हम, ये माइनस से है तो ये प्लस का आ जाएगा। ठीक है, फोर, और फिर आगे आएंगे हम यहाँ पे तो ये हमारे पास क्या है, वी जीरो आ जाएगा। ठीक है, इसका मान हमें निकालना है। ठीक है, वी जीरो बराबर अब हमारे पास क्या होगा, वी जीरो बराबर माइनस आई, रेजिस्टेंस कितना है सिक्स है ना, ये I current हमने यहाँ पे निकल रही है मान लेते हैं। ठीक, ये इक्वेशन इस प्रकार हमारी बन जाएगी। अब आगे हल करते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक, इसको अब हम हल करेंगे आगे, तो देखिए आप इसको हल करते हैं तो बारह और चार कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। ठीक है, कितना सोलह ये आ गए हमारे पास। अब हमारे पास वी जीरो वाले कितने हैं, वी जीरो वाले ये हमारे पास, ये माइनस का है और ये प्लस का है, तो हमारे पास ये माइनस का बड़ा है तो ये माइनस का आ जाएगा हमारा। ठीक है, और जो आई जीरो है, ये सॉरी फोर आई है, वो सेम टू सेम ऐसा रख लिया हमने। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे, आई का मान रखेंगे हम, आई का मान हमें देखना है, तो वी जीरो बराबर ये हमारे पास होगा I minus I into six होगा। ठीक है, आई बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, वी जीरो बटे सिक्स हो जाएगा। तो अब आई का मान हम यहाँ पे रख लिए। ठीक है, आई का मान रखे हमने। अब हमारे पास ये है, इसको हम पहले काट सकते हैं, इसको पहले पक्षांतर भी कर लिया है, देखिए इधर की साइड ले लिया तो ये माइनस के थे प्लस में हो गए। ठीक है, इस प्रकार से ये हमारे हो जाएंगे।
अब हम इसको काटने के बाद हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा ये देखें, ये हमारे पास ये रहेगा, इसका एलसीएम यहाँ पे ले लेंगे तो हमारा तीन आया और ये दोनों में प्लस का है तो ये फिर प्लस का आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक स्टेप में आपको बता दूँ, जैसे इसका एलसीएम लगेगा two V zero plus three V zero बटे थ्री है, तो ये माइनस का है ये प्लस का है, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ रहा है, ये वाला आ जाएगा, इसमें ऑप्शन आ जाएगा, ठीक। ये इस प्रकार से थोड़ी सी मैं एक दो स्टेप आपको बढ़ा के समझा दूंगा ताकि समझ में आए आसानी से, ठीक है फ्रेंड। तो इस प्रकार से हमारा इसमें सोलह में तीन का गुना करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, अड़तालीस आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए, इसमें क्या पूछा है हमें, देखिए नीचे दिए गए परिपथ सर्किट में आर इक्विवेलेंट का मान निकालना है, ठीक है। इसका आर इक्विवेलेंट निकालना है, यहाँ से आर इक्विवेलेंट निकालेंगे हम, तो इतना टोटल इस सर्किट को हल करेंगे। अब हम सीरीज पैरेलल जैसा भी जुड़ा है उसके अकॉर्डिंग हल कर लेंगे। इसका राइट ऑप्शन में बता दूं आपको, इसका कौन सा है, बी वाला रहेगा, ठीक है। तो ये देखिए अब किस प्रकार से हो रहा है, देखिए ये क्या हमारे पास ये है सीरीज में है, ये टोटली जुड़ जाएंगे। कितना है ये पाँच और चार नौ और ये बारह हो जाएगा, ठीक है। बारह और फिर ये चार पैरेलल में रहेगा तो बारह इंटू चार बटे इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह, चार चौक सोलह, चार थ्री तीन आ जाएगा इसमें, है ना। इसमें कितना आ रहा तीन, और तीन यहाँ पे तीन जुड़ जाएगा ऐसा, ठीक है। ये तीन और तीन छः हो जाएगा। अब छः ये टोटल और ये छः पैरेलल में हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, छः और छः दो पैरेलल में रह गए तो छः में दो का भाग देंगे तो हमारे पास तीन आ जाएगा, ठीक है। अब ये इतना मिलके हमें कितना बन रहा है यहाँ पे तीन बन जाएगा, तो ये सीरीज में हो जाएगा तीन और तीन छः और चार दस हो जाएगा। राइट ऑप्शन कौन सा, बी वाला, ठीक है। आप मैं स्क्रीन पे आपको बता दिया एक बार और उसका इसकी थ्योरी में बताता हूँ मैं आपके इसमें डायग्राम के थ्रू एक एक डायग्राम को चेंज करके देखो। ये हमारे पास है, सबसे पहले ये हम सीरीज में है तो इनको ऐड कर लिए, श्रेणी क्रम में ये ऐड हो जाएंगे, ठीक है। ये कितने हो रहा हमारा पाँच और चार नौ, ओके, और तीन बारह, ठीक है, ये बारह हो जाएंगे। ये देखिए इसमें दिया है, ये कैसा बारह हो गया ये सीरीज में। अब ये हमारे पास ये बारह और ये हमारे पास कैसे है चार और बारह कैसे पैरेलल में है, ठीक है, समांतर में जुड़े हैं, तो हमने इसका यूज़ करें, इससे निकाल लेंगे हम। तो हमारे पास कितना आ रहा तीन आ रहा है, कितना तीन आ जाएगा। अब अगला अगला डायग्राम बताता हूँ मैं आपको।
जैसे ये तीन आ गया हमारे पास, ये तीन आया तो हमने इसको तीन को यहाँ जोड़ दिए, ठीक। और सीरीज में भी हमारे पास तीन ओम रेजिस्टेंस है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो छः हो जाएगा, और समांतर में भी छः है ना, समांतर में भी छः हो जाएगा। तो देखिए ये हमारे पास समांतर में छः आ गए और ये छः आ गए, दोनों समांतर में छः है तो हम क्या छः बटे दो करके इसको भाग देंगे तो तीन आ जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे तीन बचेगा इधर की साइड, ठीक। अगले डायग्राम में ले चलता अपन, ये देखिए ये हमारे पास आ जाएगा, ये तीन आया, ठीक। ये हम सीरीज में इसको कनेक्ट कर दिए तो तीन और तीन छः, छः और ये चार दस हो जाएंगे, ठीक है। राइट ऑप्शन हमारा कौन सा, ये दस हमारे सामने है, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, अध्यारोपण प्रमेय यानी कि सुपरपोजिशन प्रमेय है नहीं, अध्यारोपण प्रमेय बोलते हैं इसको, का उपयोग करके नीचे दिए गए सर्किट में वी का मान निकाल, वी कौन सा, इसका मान निकालने के लिए बोला हमें, ठीक है, मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसमें क्या करता है, सुपरपोजिशन एक लीनियर रहता है, ठीक है, इसके एक पॉइंट में लिखवा था, लीनियर में वर्क करता है, ये पावर को क्या करता है, काउंट नहीं करता है, ठीक है। अब हम इसमें क्या रहेंगे, एक, एक समय में एक सर्किट एलिमेंट का यूज़ करेंगे। जैसे एक्टिव जो सोर्स है दो है हमारे पास, वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स है, तो यदि हम इसका यूज़ करेंगे तो इसको हम एलिमिनेट कर देंगे यानी कि हटा देंगे, और जो करंट सोर्स रहता है उसको ओपन करते हैं, वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। ये बात ध्यान रखिए आप। अब आगे चलते इसमें हमारा राइट ऑप्शन में बताता हूँ, इसमें कौन सा हो जाएगा, राइट ऑप्शन ए वाला दस ओम हो जाएगा, ठीक है। अब ये किस प्रकार से आ रहा है वो देखते हैं हम। देखिए पहले एक को निकालना है हमें, केस फर्स्ट लेंगे हम, तो हमने क्या करा, इसको ओपन कर लिया करंट सोर्स को, तो ये हमारे पास आया ये एक, ठीक है। इसमें हम करंट निकाल लेते हैं सबसे पहले, तो छः बटे जितना भी रेजिस्टेंस है इसमें कितना है, सीरीज में है तो रेजिस्टेंस ये ओपन है, इधर तो करंट जाना है नहीं, ठीक है, ओपन है तो नहीं जाएगी, ये दोनों आठ और चार बारह हो जाएगा। तो ये करंट कितना आया, I one बराबर हम मान लेंगे दो, तो एक बटे दो एम्पियर आ गए, ठीक है, एक बटे दो आ गए हमारे पास एम्पियर। कितना आ रही है, एक बटे दो, ये आप याद रखें। आप आगे चलते हैं। अब हम ये देखिए हमारे पास एक बटे दो ये आ गए, ठीक है। अब हमने इसको शॉर्ट सर्किट कर दिए, ठीक है, वोल्टेज सोर्स को अब हम शॉर्ट सर्किट करें और करंट सोर्स से हम निकालते हैं, तो हमारे पास कितना तीन है, करंट डिवीजन रूल का उपयोग करें, तीन हमारे पास करंट है, ठीक। अब करंट यहाँ निकालना है हमें, तो इसके रेजिस्टेंस को कैसे लेंगे, ऑपोजिट वाला ऊपर लेंगे, तो आठ ऊपर ले लिए ये वाला, ठीक, दोनों को जोड़ देंगे तो बारह हो जाएगी ये, ठीक है। तो ये तीन से तीन चौक बारह, चार से दो बार में, तो दो एम्पियर करंट इस करंट सोर्स के कारण दो एम्पियर करंट इसमें जा रही है, और इस वोल्टेज सोर्स यहाँ पे थे इस कारण से कितना जा रही थी, वन पॉइंट टू जा रही थी, सॉरी वन बटे टू जा रही थी, ठीक है। दोनों को अब हम ऐड कर लेते हैं, दोनों को ये हमने ऐड करा, देखिए ये हमने दोनों को ऐड कर लिया, टोटल करंट हमारे पास आ जाएगी ये देखिए टू और वन पॉइंट टू था तो इसको हम काट लेंगे तो कितना आएगा इसमें पॉइंट करेंगे तो ये दस हो जाएगा, पाँच बार में पॉइंट फाइव, ठीक है, पॉइंट फाइव था दोनों, तो टू पॉइंट फाइव हमारे पास करंट जारी है, ठीक है उसमें। तो अब हम वोल्टेज ड्रॉप उसमें निकालेंगे तो क्या था आई आर था वोल्टेज ड्रॉप बराबर, तो टू पॉइंट फाइव तो हमारे पास करंट है और वोल्टेज ये रेजिस्टेंस कितने हैं चार, तो ये चार से हम इसको अगर इसको हटा लेते हैं तो ये आ जाएगा पच्चीस चौक सौ, पच्चीस चौक सौ हरा, सौ बटे दस, ये दस से जीरो से जीरो कट जाएगा तो दस वोल्ट हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास दस आ गया। आपको मैं देखिए देखिए फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा मतलब एक एक अगर मैं डायग्राम बनाऊंगा तो समझाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्यों? क्योंकि मैं ऊपर वाला मिटा दूंगा और नीचे वाला समझाऊंगा आपको तो वो याद नहीं रहेगा, इस कारण से मैं थोड़ा सा आपको इसमें क्या है डायरेक्ट इसमें समझाऊंगा तो एक बेस्ट रहेगा इसमें, ठीक है। अगर कोई स्टेप इसमें छोड़ दी गए हैं तो उस स्टेप को मैं करूँगा और आपको समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। यदि मेरा समझाना आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए और दूसरों तक भी पहुँचाइए। बहुत सारे देखिए यूट्यूब के ऊपर ऐसा नेटवर्क है जो कोई भी ऐसा चैप्टर है जो यूथ कंपटीशन का कोई भी ऐसा समझाया हुआ नहीं मिलेगा, किसी भी चैनल पे नहीं मिलेगा, ठीक है फ्रेंड। तो आप कोशिश कीजिए कि दूसरों का भी हेल्प हो, ऐसा नहीं कि यार कंपटीशन बढ़ेगा तो दूसरों को नहीं बताइए, ये मत सोचिए आप। ये बेटर होगा कि आप दूसरों को बताओ तो आपको भी मतलब एक वो रहेगा, ठीक है। ऐसा यदि हम सोचते तो हम ही नहीं करते हैं, नहीं। तो आप कोशिश कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, ताकि हम भी मोटिवेट होकर ये वीडियो बनाएं और जल्दी से जल्दी ख़त्म करें, ठीक है। तो अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी हम देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए इसमें क्या पूछा है, दिए गए सर्किट में इक्विवेलेंट आर रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट निकालना है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, आर इक्विवेलेंट किसी भी एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन आएंगे, ओके। आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए एक से दो क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा, ओके। अब हम इसको हल करते हैं। देखिए ये हमारे पास सर्किट है, इसमें आर इक्विवेलेंट है, इसके इसके बीच में निकालना है, ठीक है। तो हम हमारे पास क्या आएगा, देखिए सबसे पहले क्या हम हल करते हैं, इसको हल कर लेते हैं, ठीक है। ये पैरेलल में जुड़ा है उसको हल कर लेते हैं, ये तो सीरीज में है, डायरेक्ट एट हो जाएगा तो छः हो जाएगा, ठीक। ये तो छः हो जाएगा सीरीज में है तो इसको निकाल लेंगे तो ये भी सीरीज में आ जाएगा, ठीक है। कितना है, छः गुणित तीन बटे इनको जोड़ देंगे तो नौ आ जाएगा, तीन से तीन बार में कट जाएगा, तीन से दो बार में ये कट जाएगा तो दो, यहाँ पे इसका मान कितना दो आ जाएगा, ठीक है। ये दो और दो ये सीरीज में हो जाएगा तो ये टोटल क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा और ये हमारे पास छः हो जाएगा, ठीक है। चार और छः ये हमारे पास कैसा हो रहा, एक ये पैरेलल में है तो इन को हम हल कर लेंगे। तो चार और छः तो ऊपर गुना कर लेते हैं हम ये इनका, और दोनों को जोड़ देंगे तो दस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास कितना आ रहा है, चार चौक सोलह, चार पाँच चार छः चौबीस, चौबीस का टू पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है। ये इनका टोटल का टू पॉइंट फोर इसका आ जाएगा, टू पॉइंट फोर आ रहा, ठीक है। अब हम ये सीरीज में टोटल सभी रहेंगे तो चार और आठ कितने हो रहे हैं, ये बारह, तो बारह और ये कितना चौदह पॉइंट चार, ये वाला ए वाला राइट हो जाएगा, ठीक है। अब ये किस प्रकार हो रहा है ये देख लेते हैं अब हम एक एक इसमें, अगर आपको समझ में नहीं आएगा उसको उनको इसमें समझ में आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हमने इसको हल करते हैं, ठीक। ये देखिए आर इक्विवेलेंट समांतर में है तो इस प्रकार से हम इसको हल करेंगे तो हमारे पास टू ओम आ जाएगा, ठीक है। कितना आ रहा हमारे पास, टू ओम आ रहा है। अब आगे चलते हैं, अब हम टू ओम के बाद हम क्या करेंगे, ये सीरीज में है और ये भी सीरीज में है, ठीक है। पाँच और एक छः हो जाएगा ये फर्स्ट वाला, ठीक है, और ये दोनों चार हो जाएगा, ठीक। ये दोनों सीरीज वाले हो गए, चार हो गए। अब हमारे पास ये पैरेलल में आ गए, ठीक है। अब समांतर में हम इनको हल करेंगे किस प्रकार से, जैसे चार गुणित छः बटे दोनों को जोड़ देंगे तो कितना दस आ रहा है, तो कितना है छः चौक चौबीस, चौबीस बटे दस, तो इसको हम भाग देंगे तो कितना आ रहा टू पॉइंट फोर आ गया, ठीक है। ये हमारे पास अब सीरीज में जैसे यहाँ टू पॉइंट फोर ऐसे जोड़ देंगे इसको हटा के, ठीक है, तो ये टोटल हमारा जोड़ देंगे तो चौदह पॉइंट कितना आ जाएगा, चौदह पॉइंट फोर आ जाएगा, ओके। ये हमारे पास है, इनको सीरीज में रखा है ये सर्किट, देखिए एक ये सीरीज में सर्किट बन गया, इन टोटल को जोड़ देंगे, है ना, जोड़ने पे हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। चलते अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए, इसमें क्या पूछा, दिए गए परिपथ सर्किट में ए और बी, देखिए ए है और बी के बीच में थेवेनिन वोल्टेज का मान निकालना है, ठीक है। थेवेनिन वोल्टेज में क्या, सबसे पहले हम इसमें करंट निकाल लेते हैं, ठीक है। करंट निकालने के बाद हम इससे हम कर लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास थेवेनिन वोल्टेज में करंट निकालने के लिए क्या होता है, टोटल वोल्टेज बटे दोनों आर एल और आर टी एच, ठीक है। ये हमारे पास करंट का मान निकलेगा इससे, ठीक है। करंट हमारे पास वोल्टेज कितना है, पचास, पचास है, ठीक है। बटे में दोनों को हम ऐड करेंगे तो कितना पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस से पचास में तो दो एम्पियर हमारी करंट जा रही है, ठीक है, दो एम्पियर करंट जा रहे हैं। तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा, ठीक है, टर्मिनल में निकालना वोल्टेज ड्रॉप और हमारा दस हो जाएगा, ये दस हमारा वोल्टेज ड्रॉप हो रहा होगा इसमें, ठीक है। तो टोटल हमारे पास वोल्टेज कितने हैं, पचास, पचास माइनस दस करेंगे तो हमारा चालीस हमारा आंसर आ जाएगा बी वाला, ठीक है। कौन सा आ रहा, चालीस आ रहा है। अब हम इसको देख लिया, इसकी थ्योरी को देख लेते हैं। ये हमारे पास देखिए परिपथ में प्रवाहित धारा ये हमने निकाला, ठीक है। टोटल इसमें परिपथ में इसका अकॉर्डिंग आर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लगा के ये हमने टोटल को जोड़ दिया और ये हमारे पास आ जाएगा ये, ठीक है। थेवेनिन वोल्टेज निकालने के लिए क्या होगा, पचास माइनस ये दो, ठीक है, दस, तो इसको हम कर लेंगे दस माइनस कर लेंगे तो चालीस आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए क्या है अगला question, how many total link are required to connected twelve device in a fully connected mesh network, ठीक है। क्या बोल रहा है, पूरी तरह से जुड़े मेश नेटवर्क के लिए बारह डिवाइस कनेक्ट करने हेतु कितने लिंक की आवश्यकता है, ठीक है। तो हमारे पास टोटल कितने हैं डिवाइस, डिवाइस बारह है। इसमें लिंक बराबर कितना होता है हमारे पास, फार्मूला क्या होता है, एन एन माइनस वन बटे दो, तो हमारे पास कितना है बारह, बारह में से एक घटाएंगे तो ग्यारह बटे दो हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम दोनों में गुना कर लेंगे, इस, इसको पहले काट लेते हैं तो कितना हमारा छः आ रहा, ठीक है, छः बार में छः में ग्यारह का तो छियासठ आ जाएगा, है ना। तो हमारे पास कितने लिंक की आवश्यकता रहेगी, छियासठ की, तो बी वाला आ जाएगा आंसर, ठीक है फ्रेंड। कौन सा आ रहा, बी वाला। देख लेते हैं इसकी थ्योरी को हमारे, ये हमारे पास है, इसकी थ्योरी दी है। देखिए डिवाइसों की संख्या बारह है हमारे पास, डिवाइसों को कनेक्ट करने हेतु आवश्यक लिंक की संख्या बराबर हमारे पास ये फार्मूला आता है, ठीक है। आप इसको याद रख लीजिए, आप आराम से निकाल लोगे, ठीक। तो बारह गुणित हमने इसमें एक माइनस करा तो ग्यारह, ठीक है, ये कौन सा बारह गुणित ग्यारह बटे दो करें, ठीक है। अगला स्टेप, तो दो से ये काट लिया छः बार में, छः में इसका गुना करेंगे छः गुणित ग्यारह बराबर हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है, छाछठ, ठीक है फ्रेंड। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए क्या पूछा, equivalent resistance between point A and B in following figure is. क्या पूछा है इसमें, ये ए और बी दो पॉइंट है, इस सर्किट में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो अब हम निकालते हैं, देखिए ये हमारे पास पैरेलल में है तो क्या है, चार और छः पैरेलल में, चार गुणित छः दो है तो हम इसको कर लेंगे चार गुणित छः तो दस आ जाएगा, ठीक है। इनमें गुना करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, छः चौक चौबीस है ना, चौबीस में क्या आ रहा टू पॉइंट फोर आ जाएगा ये, ठीक है। टू पॉइंट फोर को हम अगर इसमें दस में जोड़ देंगे अब ये हमारे सीरीज में आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास बारह पॉइंट फोर आंसर आ जाएगा। कौन सा है, बी वाला राइट ऑप्शन है, ठीक है। ये आसान क्वेश्चन है, बहुत इतना ज़्यादा नहीं, इक्विवेलेंट वाला तो बहुत आसान क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट आना चाहिए आपको, आराम से आप बना लोगे। जैसे ये हमारे पास है आर इक्विवेलेंट बराबर ये पैरेलल में और ये प्लस में हमने जोड़ दिए तो ये पैरेलल में ये हमारा आ जाएगा, ठीक है, और इसमें आ जाएगा ये, ओके। अब हम आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा है हमें, देखो Kirchhoff's law is applicable to, Kirchhoff का नियम किसके ऊपर लागू होता है, ठीक है। किरचॉफ का नियम निम्न पर लागू होता है। देखिए पैसिव नेटवर्क ओनली, पैसिव के ऊपर इतना क्या होता है क्या, देखिए किरचॉफ का नियम तो एक्टिव और पैसिव दोनों के ऊपर लगता है, ठीक है, फर्स्ट गलत हो जाएगा। एसी नेटवर्क ओनली, देखिए एसी नेटवर्क ओनली, एसी के, के ऊपर इतना लगाते क्या हम, नहीं, ये भी गलत हो जाएगा, डीसी में भी यूज़ करते हम, ठीक है। डीसी ओनली, ये भी एसी में भी यूज़ करते, दोनों में, तो ऑप्शन हमारे पास डी वाला, एसी एंड डीसी बोथ दोनों में उपयोग करते हैं, ठीक है। किरचॉफ नियम के अकॉर्डिंग दो नियम होते हैं, जैसे कि ये देखिए हमारे पास कौन कौन से नियम होते हैं, किरचॉफ के सी के सी एल ओ और के वी एल ओ, ठीक है, के वी एल ओ, ये दो नियम रहते हैं, ठीक। ये दो हमारे पास नियम होते हैं किरचॉफ के नियम। क्या है, किरचॉफ के नियम एसी और डीसी दोनों परिपथ पर लागू होते हैं। किरचॉफ के, किरचॉफ ने परिपथ के संबंध में दो नियम दिए। देखो किसी भी परिपथ में मिलने वाली धारा का बीजगणित योग शून्य होता है, है ना, बीजगणित यानी आने वाली जाना धारा और, और जाने वाली धारा, ठीक है, दोनों बराबर रहेगी। और ये अगला क्या बोल रहा है, किसी भी परिपथ में स्रोत वोल्टता वो उस परिपथ में लगे तत्व के आर पार ड्रॉप का बीजगणित योग शून्य होता है, दोनों को अब हम जोड़े तो शून्य। जैसे ये वोल्टेज सोर्स से दिए वोल्टेज बराबर जितना वोल्टेज ड्रॉप होगा वो हो जाएगा, ठीक है। और ये इनकमिंग करंट, इनकमिंग बराबर आउटगोइंग करंट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा किरचॉफ के नियम के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है फ्रेंड। आप, आपको समझ में आ गया होगा ये किरचॉफ नियम क्या होता है, आपको आता होगा, बट ये थोड़ी सी है जो कि समझना चाहिए हमें, ठीक है, किस प्रकार से हमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ताकि हम एग्जामिनर को थोड़ा सा समझ पाए कि हमें क्वेश्चन किस प्रकार से पूछेंगे, ओके, ताकि हमारी एक्यूरेसी डेवलप हो जाए, ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन हमारा देखिए, ये 2019 में एक पूछा गया क्वेश्चन है। When the voltage source are replace with short circuit and the current source are replace with open circuit, leaving dependent source in the circuit, the theorem applied is. किसके ऊपर अप्लाई होता है? जैसे वोल्टेज सोर्स को हम शॉर्ट सर्किट में कन्वर्ट कर रहे हैं और जो करंट सोर्स को ओपन सर्किट में कर रहे हैं, ठीक है, वो किस थ्योरम में करते हैं हम, तो ये हमारे पास हो जाएगा थ्योरम सुपर पोजिशन। जैसे हम पिछला क्वेश्चन करें हम सुपर पोजिशन है क्या, हमारे पास ए वाला आ जाएगा, देख लेते हैं, ये हमारे पास सुपर पोजिशन ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमें, फाइंड द नोड वोल्टेज, है ना, वी ए ज्ञात करना है, ये हमें निकालना है, ठीक है। देखिए अब इसमें कितने आसानी से दिए हैं, इसमें करंट इधर जा रहा है, इसमें नीचे जा रहा है और इधर की साइड जा रहा है, यानी कि करंट की डायरेक्शन हमें दी है, ओनली हमें वी ए का मान निकालना है। अब करंट इसमें निकालने के लिए क्या करेंगे हम, के सी एल लगा लेंगे, ठीक है। I one मान लेते हैं इसको हम, किसको आई वन माना, इसको, इसको आई टू मान लिए, इसको I three मान लिए, सभी बाहर जा रही हैं तो हम टोटल इसको जोड़ लेंगे, ठीक, थ्री बराबर जीरो होगा, ठीक है। अब हम इसमें निकालेंगे, इधर करंट जा रही है, ठीक है, तो वी ए माइनस ये किसमें प्लस से एंटर कर दे तो माइनस का बारह हो जाएगा, ठीक है। रेजिस्टेंस कितना है उनपचास है, प्लस क्या आ जाएगा हमारे पास, ये वाले आ जाएगी, कितने हो जाएंगे वी ए बटे चौबीस प्लस हमारे पास इधर से ये जा रही तो इधर का आ जाएगा इसमें वी ए माइनस छः बटे क्या आ जाएगा इसमें अस्सी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, देखिए वी ए बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये सी वाला answer four point two five N volt आ जाएगा। देखिए अब इसको पूरे हल करके मैं आपको इसमें बताता हूँ, ठीक है। इक्वेशन बनाना मैं आपको थोड़ा बता दिया हमने, इसको हल करना बस ओनली आपको, ठीक है। ये हमारे पास इक्वेशन जैसे मैंने बत-, बताई ये आ गई, ठीक है। अब इसको हल करेंगे, इसका एलसीएम लिया हमने तो इसका एलसीएम ये ले लिए, ठीक। एलसीएम लेने पर जितनी बार जा रहा है इसमें कर लिया हम, टोटल जो ऐड है, ठीक है, इसको ऐड कर लें हम, वी ए इतना आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसको इसमें भाग दे देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। ये थोड़ा सा ज़्यादा एलसीएम बड़ा ले लिया है, थोड़ा छोटा लेने की कोशिश कीजिए, या तो फिर नहीं हो पा रहा है तो वो आ जाएगा, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आसान क्वेश्चन है, नेटवर्क में भी इतना ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। अगर आप डेडिकेटेड के साथ पढ़ोगे तो आप आराम से बना लोगे क्वेश्चन, ठीक है फ्रेंड। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, ये हमारे पास दिया है, in the circuit so in figure if I is equal to two ampere then the value of the battery voltage will be, है ना, इसकी बैटरी का वोल्टेज निकालना हमारे पास आई का मान ये दिया है, ठीक है फ्रेंड। देखिए इसमें थोड़ा डायग्राम को देखकर हमें कैसा डिफिकल्ट में फील हो रहा होगा, बट इसमें देखें ये हमारे पास रेजिस्टेंस है, इसको डायरेक्ट इधर जोड़ सकते हैं, इसको डायरेक्ट इधर जोड़ सकते हैं, ये तो ये वाला पॉइंट हमारा ये शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है, ये एक हो जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। अब हम क्या करेंगे, इसमें ये शॉर्ट हो जाएगा तो ये रेजिस्टेंस में इसमें करंट दिए है, ठीक है, तो ये हमारे पास कैसे पैरेलल में हो जाएगा, तो एक और एक का कितना आधा हो जाएगा तो पॉइंट फाइव हो जाएगा, पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव ये सीरीज में जुड़ेंगे तो वन हो जाएगा, ठीक है। अब करंट डिवीजन रूल के अकॉर्डिंग हम इसका आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए मैं आगे इसको करता हूँ, ये हमारे पास, ये देख लीजिए, इसको हम इस प्रकार से लिख लिया जैसे मैंने बताई है, ठीक है। अब ये हमारे पास पैरेलल में इसको हम करेंगे तो हमारे पास देखिए रेजिस्टेंस आर इक्वलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे इससे, ठीक है। इससे आर इक्वलेंट रेजिस्टेंस हमने निकाला तो ये हमारे पास इसका कितना चाहिए, पैरेलल में है वन इंटू वन, दोनों में करेंगे तो ये हमारे पास है वन बटे टू आ रहा है तो पॉइंट फाइव आ जाएगा, ये आ रहा, और इसको ये सीरीज में ये है तो दोनों जोड़ देंगे तो वन आ जाएगा। फिर से पैरेलल में रहेगा तो हमारे पास टोटल करंट ये आ जाएगा। टोटल करंट ये रेजिस्टेंस हमारा टोटल पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। तो इसमें टोटल पॉइंट फाइव हमारे पास आ रहा है, टोटल इक्विवेलेंट आ रहा है, है ना। इसको भी हम टोटल यहाँ मिला के रेजिस्टेंस तो पॉइंट फाइव हमारे पास रेजिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आई का मान निकालने के लिए एक फार्मूला इसका यूज़ करें अपन ने, ठीक है। आई का मान, तो आई का मान निकालने के लिए हमारे पास ये लगाए हम, तो आई इसका मान कितना है, आई पॉइंट का मान एम्पियर, दो एम्पियर बोला है ये, ठीक है, दो एम्पियर आ रहा है। तो आई का मान निकालने के लिए हम इसको लगाएंगे टोटल, तो दो बराबर आई और इंटू में रेजिस्टेंस कितना वन बटे दो रहेगा, ठीक है। इसका गुना हम इसको में कर लेंगे तो चार हो जाएगा और चार आई, तो चार एम्पियर करंट हमारे क्या है इसमें यहाँ से जा रही है, ठीक है। चार एम्पियर करंट यहाँ से जा रही है और हमारे पास रेजिस्टेंस कितना है, पॉइंट फाइव रेजिस्टेंस है हमारे पास, ठीक है, कितना है पॉइंट फाइव है। तो अब हम वोल्टेज बराबर कैसा रहेगा, आई और आर रहता है, तो फोर करंट है, पॉइंट फाइव है हमारे पास ये, ठीक है। तो इसको हम करेंगे तो ये कितना आ जाए पाँच चौक बीस, बीस का हमारे पास कितना ये बीस बटे दस हो रहेगा, तो जीरो से जीरो तो दो वोल्ट हमारा आ जाएगा, ठीक है। कितना दो वोल्ट हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, समझ में आया या नहीं समझ में आया तो आप इसको थोड़ा सा पोस्ट कीजिए और वापस देख लीजिए, है ना, आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। टोटल इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला आप, सबसे पहले क्या निकालोगे इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, और जैसे कि जैसे हम वोल्टेज करंट डिवीजन रूल का यूज़ करते हैं आई निकालने के लिए, आई बराबर आ, हम निकालेंगे वन रेजिस्टेंस ऑपोजिट वाला और one plus R one plus R two ये वाला, ठीक है। इसको हमने, लेकिन इसमें आर वन आर टू क्या है, सेम है, वन वन है, ठीक है। तो हमने वन वन रखा इसमें, ये तो हम टोटल निकालें, ठीक है। यहाँ पे करंट डिवीजन रूल का उपयोग करें हम, यहाँ से एक और इतना तो ये वन हो जाएगा इतना, ठीक है। इस प्रकार से हमने इसको निकाल लेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए, अगला क्वेश्चन क्या पूछा है इसमें, दिए गए चित्र परिपथ में क्या है, आई का मान निकालना है। ये आई का मान देखिए, इसमें पूरे डायरेक्शन भी टोटली दिए हैं। अब हम ये क्या माइनस से जा रहा था, इसको हम माइनस से करेंगे दस, ठीक है। और इसमें वोल्टेज ड्रॉप को हम प्लस में लेते तो आई फोर आ जाएगा, प्लस ये प्लस से इंटर हो रहा है तो प्लस का छः, ठीक है। और ये प्लस का आ जाएगा रजिस्टेंस में आई टू, ठीक है। आई टू और आई फोर दोनों को ऐड कर देंगे हम, और इसको इसको ऐड करें तो हम सोलह प्लस आई सिक्स हो जाएगा, ठीक है। सोलह प्लस आई सिक्स ये इधर हम ले आएंगे, ठीक है।
तो हमारे पास क्या हो रहा, सॉरी ये हमारे पास माइनस का है ना, माइनस का है, तो इसको हम माइनस करेंगे तो हमारे पास यहाँ कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। कितना आ रहा, फोर माइनस का होगा, ठीक है, ये माइनस का फोर बचेंगे। ओके, थोड़ा सा इसमें, और इसको हम इधर ले लेंगे तो ये प्लस का फोर आ जाएगा, प्लस का फोर बटे में हम छः, तो आई का मान आ जाएगा, ठीक है। इसको काटेंगे तो हम आई का मान हमारे पास आंसर आएगा, ठीक है। तो इसको काटने पे हमारे पास कितना आएगा, दो से इसको काट लेते दो बटे तीन, और पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ जीरो आ जाएगा, तीन छः अट्ठारह छः आ जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन हमारा कौन सा आ जाएगा, इसमें बी वाला आ जाएगा, ठीक है, बी वाला राइट हो जाएगा। देखिए इसमें और मैं थ्योरी में आपको बता दूँ एक बार, थोड़ा सा मेरी लिखने में थोड़ी मिस्टेक हो गई थी इसमें। ये वाला देखिए ये हमारा आ जाएगा, ठीक है, माइनस का टेन, और ये हमारे पास करंट आ, के साथ में रेजिस्टेंस है ये, और ये वाला हमारे पास, ठीक है। ये हम क्या करेंगे इसको, और ये वोल्टेज इसमें है, तो ये दस में से हम छः घटा लेंगे तो माइनस का चार, और दोनों को ये जोड़ देंगे ये तो सिक्स आया हो जाएगा, ठीक है, सिक्स आया। इसको हम इधर की साइड ले लिए तो हमारा ये प्लस में इधर आ जाएगा, ठीक है, बटे में छः करके हम काट देंगे, ठीक है फ्रेंड। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए, अगला क्वेश्चन क्या पूछा, which of the following are the active elements in electrical network. निम्नलिखित में से कौन से विद्युत नेटवर्क में सक्रिय अवयव है, है ना। एक्टिव एलिमेंट कौन सा, वोल्टेज सोर्स और जनरेटर, ठीक है, हाँ ये होते हैं। इंडक्टेंस एंड कैपेसिटर नहीं होते हैं, रेजिस्टेंस नहीं होता, ट्रांसफार्मर नहीं होता, ठीक है। राइट ऑप्शन हमारा फर्स्ट वाला हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड, कौन सा राइट ऑप्शन फर्स्ट वाला। देखिए इसमें थ्योरी देख लेते हैं हम, एक्टिव और पैसिव में क्या है। विद्युत नेटवर्क में सक्रिय अवयव होते हैं जो ऊर्जा को प्रदान करते हैं, क्या करते हैं, प्र-, प्रदान करते हैं, उसे एक्टिव एलिमेंट, जो पावर को डिलीवर करते हैं, और जो पावर को ऑब्जर्व करते हैं, कंज्यूम करते हैं, उसे हम पैसिव बोलते हैं, ठीक है। विभव और धारा के रूप में रहते हैं। ओके, निम्न में से वोल्टेज स्रोत जनरेटर ही सक्रिय है, तो वोल्टेज और जनरेटर ये है, ठीक है। इंडक्टेंस क्या सिंक रहेगा ये, और ये कैपेसिटेंस भी, ये प्रतिरोध भी, ट्रांसफार्मर भी, ये सोर्स ऑपरेशन प्रवर्धक एक सोर्स है, इसको ध्यान में रखिए आप। ऑपरेशन एम्पलीफायर रहता है वो सोर्स में आ रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन में दे सकता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए, एज्यूम सिक्स डिवाइस है ना, सिक्स डिवाइस को हमने एक एज्यूम कर लिया, मान लेते हैं, are arrange in a fully connected mesh topology, पूरी तरह से कनेक्टेड है मेश टोपोलॉजी में। How input output port most Each device है वो, मतलब प्रत्येक डिवाइस में कितने आउटपुट और इनपुट पोर्ट होना चाहिए। मान ले कि छः डिवाइस को पूरी तरह से संयोजित मेश टोपोलॉजी में व्यवस्थित किया गया है। प्रत्येक डिवाइस के लिए कितने इनपुट आउटपुट पोर्ट की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो देखिए हमारे पास छः डिवाइस हैं, है ना, तो एक डिवाइस ये है मान लेते हैं हम, तो ये कितने एक डिवाइस से पूरे से कनेक्ट रहेगा पाँच से। ठीक है, तो हमारे पास एक डिवाइस में कितने इनपुट आउटपुट की ज़रूरत रहेगी, पाँच की ज़रूरत रहेगी। ठीक है, ये पाँच रहेगा। ओके, पाँच हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। देखिए ये मेश टोपोलॉजी में प्रत्येक कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़ा होता है। ठीक है, इस प्रकार छः कंप्यूटर में से में से प्रत्येक बाकी पाँच कंप्यूटर से जुड़ा होगा। प्रत्येक डिवाइस के लिए पाँच इनपुट आउटपुट पोर्ट की आवश्यकता होगी। कितने? पाँच की आवश्यकता होगी। ठीक है फ्रेंड, अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए क्या पूछा इसमें, for the circuit given below current through one ohm resistance is. देखिए वन ओम रेजिस्टेंस का हमारे पास इसमें करंट का मान निकालना है। ठीक है, करंट का मान इसमें पूछा है हमें, तो देखिए पाँच ओम इसके सीरीज में भी रेजिस्टेंस है, तो छः ओम में मतलब एक साथ करंट जाएगा, वही दोनों में वन ओम में रहेगा। ठीक है, अब हम इसको मान लेते हैं, हम इसमें सबसे पहले हम वी का मान निकालेंगे। किसका वी का मान निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा आंसर। ठीक है, वी का मान निकाल लेंगे तो हम वी का मान निकालने के लिए क्या के सी एल क्या यूज़ कर लेंगे, के सी एल यूज़ करेंगे क्या आएगा हमारे पास। देखिए के सी एल अगर हम इस सब में क्या आता आउट में मान लेते, करंट इधर जा रही है, ये डायरेक्शन हम मान ले सभी में, ठीक है, बाहर मान लेते हैं, तो सब एक साथ लिख लेंगे हम। वी माइनस में इधर क्या आ जाएगा, दस माइनस टू आ जाएगा। ठीक है, बटे में दोनों को जोड़ेंगे तो छः, ठीक है, प्लस का वी बटे दो प्लस का इसमें वी माइनस फोर बटे दो आ जाएगा। ठीक है, ये हमारे पास एक इक्वेशन आ जाएगी। इस इक्वेशन को हल करेंगे तो हमारे पास v बराबर आंसर आएगा हमारे पास चौबीस बटे सात आएगा। ठीक है, ये हमारे पास चौबीस बटे सात आएगा। अब हम इसको क्या करेंगे, इसमें मान रखेंगे, इसमें मान रख लेंगे v का मान, तो करंट हमारी फर्स्ट वाले आ जाएगी। ठीक है, वही करंट उसमें जाएगा, वन में जाएगी, तो करंट आ जाएगा। तो देखिए इसमें अगर हम मान रखते हैं तो हम इसको मैं मिटाता एक बार। ठीक है, क्या है, चौबीस चौबीस बटे सात माइनस दस माइनस दो था, तो इसको हम एक साथ लिख लेते हैं बारह बटे में टोटल कितना रेजिस्टेंस है, छः है। ठीक है, छः हमारे पास। इसका पहले यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं, तो हमारे पास क्या आ रहा है एलसीएम इसका, तो इसमें गुना करेंगे हम इसका ऊपर तो चौबीस माइनस चौरासी, बारह तो चौरासी है ना, बटे में ये सात नीचे आ जाएगा, सात छः बयालीस, ठीक है, बयालीस आ रहा है। अब हम इसको घटा लेंगे तो कितना आ रहा है इसमें, साठ बटे चौबीस, ठीक है, इसको काट लेते हैं अब हम, ठीक है, तो ये दस बटे सात आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड, ये कितना आ रहा है दस बटे सात हमारे पास आ, करंट है। यदि हम इसको काटते हैं तो क्या आ जाएगा, सात एकम सात पॉइंट में हमारे पास तो सात एकम सात पॉइंट डाल के इसमें कितना तीस, सात चौक अट्ठाईस और दो बचा तो जीरो सात, सात दूनी चौदह, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, टू पॉइंट तक, one point one point four three या टू, तो सी वाला आंसर हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है, ये सी वाला। देखिए अब मैं थोड़ा उसका पूरा डिटेल में आपको और बताता इसमें दिया है वो, ठीक है, एक शॉर्ट तरीके से मैं आपको बता दिया किस प्रकार ये आया। ये हमारे पास है सर्किट, ठीक है, हमने ये हमारा इस सर्किट से इसको हमने निकाला अकॉर्डिंग नोड एनालिसिस, ठीक है, ये हमने नोड पे वोल्टेज निकालने की कोशिश की, इसमें से देखें ये इधर आ रहा तो ये हमारा वी, वी है यहाँ पे, है नहीं, वी माइनस ये, ये प्लस से इंटर हो रहा तो माइनस में, और ये इधर ये भी वोल्टेज सोर्स है, ये भी माइनस का है नहीं, माइनस दस और माइनस बटे दोनों को प-, पाँच प्लस वन कर लिए, ठीक है। अब इसी प्रकार ये वाला आ जाए, ये तो आप कर ही लोगे, ये वाला भी कर लोगे, ठीक है, ये थोड़ा सा समझना था आपको, ठीक है। यहाँ से आप इस इक्वेशन से अब हम निकाल सकते हैं, जैसे ये इक्वेशन बनी, ठीक, इसको अपन हल करेंगे पूरा तो ये हमारे पास आ, आएगा, ठीक है, तो इसको पूरा हल करने पे हमारा ये आ जाएगा, ठीक है, ताकि मैं देखिए इसको पूरा नहीं समझा रहा इसलिए कि यहाँ डायरेक्ट और डिडक्ट क्या है आप समझ जाओगे इसको, ठीक है। तो हमारा वोल्टेज का मान आ जाएगा, वोल्टेज का मान आने पे हम क्या करेंगे, प्रतिरोध वन में निकालेंगे, प्रतिरोध में जो धारा बहेगी वो पाँच ओम में भी बहेगी, इसके कारण ये धारा देखिए ये हमारे पास हमने इस इसको रखा, ठीक है, आई बराबर ये हमारे पास आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। इसका एलसीएम इसमें लिया हमने तो हमारे पास ये चौबीस माइनस चौरासी आया बटे में सात नीचे आ जाएगा फिर बाद में, ठीक है, इस प्रकार से आएगा चौबीस माइनस चौरासी बटे सात बटे छः था, तो ये पूरा नीचे आ जाएगा। तो ये किसका कैसा लिखा अपने, इस प्रकार से लिख दिए, ठीक है, ऐसा लिखा अपन ने, ठीक। इसको पूरा घटाएंगे तो ये आ जाएगा यहाँ से, तो फिर आप समझ जाओगे, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा, सी वाला आंसर राइट हो जाएगा। ओके, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या पूछा है, देखिए, what will be the number of tie set current in the given circuit. कैसा दिए, दिए गए सर्किट में टाई सेट करंट की संख्या निकालना है। टाई सेट करंट मतलब एक तरह से जो लिंक रहता है ना, टोटल लूप कितने, मेन लूप कितने बन रहे हैं। देखिए इसमें कितना बना, एक यहाँ बन जाएगा, एक यहाँ बन जाएगा, एक यहाँ तीन बनेगा, तो हमारे पास तीन ऑप्शन राइट रहेगा। देखें, ठीक है, तीन ऑप्शन राइट हो जाएगा हमारे पास। इसकी थ्योरी को देख लेते हैं हम किस प्रकार से ये आ रहा। किसी भी नोट के बीच प्रत्येक, जैसे एक नोट है, एक ये नोट है, एक ये नोट है, ठीक है, लिंक के अलावा एक लूप बनता है, ठीक, ये लिंक था ये, बट यहाँ पे एक लूप बन रहा है जिसका, जिसको मूल रूप कहेंगे। ये एक मूल रूप है, नहीं तो ये एक भी ये भी बन जाएगा, बट ये तीनों लूप से मिलकर एक लूप बन रहा है ना, ठीक है। कहते हैं एक लूप में प्रवाहित धारा लिंक धारा कहलाते हैं। चित्र में तीन मौलिक लूप हैं, इसलिए इसमें टाइसेट धारा और लिंक धारा तीन हो गई, ठीक है, कितनी रहेगी, तीन रहेगी इसमें। ओके, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा ये, according to Tellegen's theorem which one of the following is correct. इसमें कौन सा करेक्ट टेलीगन्स थ्योरम के अकॉर्डिंग है। तो देखिए हम क्या देखते हैं इसमें फर्स्ट वाला आ, क्या दिया है, दिया गया शक्ति और ली गई शक्ति, यानी कि power deliver is equal to power absorb, है ना, ठीक है, ये रहता हमारे पास, यही बोलता। अब नेक्स्ट फर्स्ट वाला ऑप्शन सही हमारा, बट नीचे भी चेक कर लेते क्या इससे बेस्ट है हमारे पास। पावर डिलीवर के ओपन में ये रहेगा, नहीं ये नहीं रहेगा हमारे पास। और ये हमारे पास भी वन ओपन दिया है और ये टू इंटू दिया है ऑब्जर्व। देखिए जितना एक सर्किट रहेगी उसके अंदर हम जितनी भी सोर्स देंगे उतना ही तो ऑब्जर्व होगा वहाँ पे, ठीक है। पैसिव एलिमेंट के द्वारा जितना एक्टिव सोर्स लगा है उतना पे पैसिव एलिमेंट रहेगा उतना ही ऑब्जर्व करेगा, उससे ज़्यादा थोड़ी ना कर पाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास राइट ऑप्शन ए वाला आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते इसकी थ्योरी को देख लेते हैं अब हम। यह है यदि कोई, एक मिनट, यदि कोई एब्रिट्री लूम्ड क्या लैम्ड नेटवर्क है तो किसी भी समय सीधी शाखाओं में तत्कालीन शक्ति का बीजगणित योग क्या है, शून्य हो जाए। ये हमारे पास एक फार्मूला याद रखिए, ये पूछ सकता फार्मूला आपको, है ना, ठीक है, ये पूछ सकता है। ये हमारे पास क्या है, ब्रांच की वोल्टेज, ये ब्रांच का करंट हो जाएगा। ओके, दूसरे शब्द में यदि हम बात करें नेटवर्क के सभी स्रोत द्वारा पावर का बीजगणित योग क्या हो जाएगा, नेटवर्क के अवयव द्वारा जो ऑब्जर्व अवशोषित पावर रहेगा उसका बीजगणित योग क्या है, बराबर हो जाएगा, दोनों क्या बराबर रहेगा, ठीक है। ये हमारे पास दोनों बराबर है, ठीक है फ्रेंड। तो आज के लिए देखिए इतना ही रखते हैं ताकि हम ज़्यादा बड़ा वीडियो ना करते हैं, ठीक है। अब हम कल इसको अगला नेक्स्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, ठीक है फ्रेंड।